जय माता दी दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल में। तो कन्या राशि वालों, हम बात करेंगे दिनांक 28 जुलाई बुधवार यानी गणेश जी देवता का वार। मित्रों, कैसा रहेगा आज का यह दिन आप लोगों के लिए? आज के दिन आपको क्या-क्या शुभ सूचनाएं मिलने वाली है, क्या-क्या अशुभ सूचनाएं मिलने वाली है। साथ ही मित्रों, आज आपका दाम्पत्य जीवन कैसा रहेगा, आपका प्रेम संबंध कैसा रहेगा, आपका व्यापार कैसा रहेगा, आपकी नौकरी के बारे में संपूर्ण जानकारी हम देने वाले हैं। मित्रों, संपूर्ण ग्रह गोचर पर आधारित यह राशिफल आप सभी के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। तो आपसे विनम्र निवेदन है कि वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ध्यान से देखिए। साथ ही मित्रों, जो भी जातक वीडियो को सबसे पहले लाइक करेगा, कमेंट बॉक्स में जय माता दी लिखेगा, गुरु जी का सीधा आशीर्वाद प्राप्त करेगा। तो चलिए मित्रों, आपका कीमती वक्त गवाए बिना बढ़ते हैं आपके महत्वपूर्ण राशिफल की ओर। तो मित्रों, काफी सोच विचार के बाद परिस्थिति की जड़ तक जाकर उसे सुलझाने का रास्ता प्राप्त होने वाला है, जिसकी वजह से खुद के प्रति अच्छा महसूस होगा और साथ में बातों से संबंधित संयम रखना भी आप सीखेंगे। परिस्थिति कठिन नहीं है लेकिन जटिल है, इसलिए सौम्य स्वरूप से अपना बर्ताव रखने की आवश्यकता है, तभी परिस्थिति आसान होगी। और मित्रों, काम से संबंधित मिल रही अलग-अलग जिम्मेदारियों के कारण आप कुछ देर खुद को खोया हुआ महसूस कर सकते हैं, लेकिन हर एक बात पर अपना नियंत्रण पाने की कोशिश करनी होगी। और मित्रों, पार्टनर से जरूरत से अधिक अपेक्षाएं रखना आपके लिए दुख का कारण बन सकता है। दिन आपकी योजना के मुताबिक आगे बढ़ता जाएगा, लेकिन अचानक से ही कुछ बातों में बड़ा बदलाव नजर आ सकता है, इसलिए खुद के अंदर लचीलापन लाने की कोशिश करें और साथ में स्वभाव में भी कुछ बदलाव आपको नजर आएंगे। किसी व्यक्ति के साथ अपने स्वभाव के बारे में चर्चा करके इन बदलाव को सहजता से अपनाना आपके लिए आसान होगा। काम के लिए चाहे जितना भी विरोध क्यों ना हो, काम आपके लिए क्यों महत्वपूर्ण है, इस बात पर ध्यान टिकाए रखना आवश्यक होगा। और पार्टनर और रिलेशनशिप से संबंधित गंभीरता कम होने की वजह से जाने अनजाने में रिलेशनशिप को नज़रअंदाज कर सकते हैं। आप अपने ही विचारों में खोए रहने की वजह से अधिक दुविधा महसूस होगी और लोगों की बातों को भी सुनने की कोशिश करें। यदि कोई आपको राय दे रहा है तो उस राय के पीछे का कारण जानें और व्यक्ति की भावना को भी समझें। लोग आपको खुद होकर मदद करने की कोशिश करेंगे, इसलिए अपने व्यक्तिगत दायरे से थोड़ा बाहर निकलना होगा। और मित्रों, काम से संबंधित बातों की वजह से तनाव बना रहेगा, लेकिन केवल यह आपकी सोच के कारण ही तनाव है। काम में आप पारंगत है और काम आपको बेहतरीन तरीके से करना भी आता है, परंतु मित्रों, आए हुए दो रिश्तों में से किसी एक रिश्ते का चुनाव कर पाना फिलहाल कठिन लगेगा।
इसलिए अपनी अपेक्षाओं को जानें और उससे मिलते जुलते रिश्ते से संबंधित सोच विचार करें। जिस तकलीफ से आप गुजर रहे हैं उस तकलीफ के कारण आपको किन बातों पर काम करना है और स्वभाव के किस पहलुओं को बदलने की कोशिश करनी है, इसका अंदाज़ा लगेगा। इसलिए तकलीफों से ना भागते हुए सीख को प्राप्त करने की कोशिश करें। अगले एक दो दिन आपके लिए कठिन हो सकते हैं, लेकिन इससे ही आपको खुद के अंदर बदलाव नजर आएगा जो भविष्य से संबंधित कामों के लिए अत्यंत उपयुक्त रहेगा। और मित्रों, अपने तनाव और आलस के कारण काम वक्त पर ना करने की वजह से काम का दबाव अधिक रहेगा और फिलहाल अधिक मेहनत लेकर वक्त पर काम पूरा करने की कोशिश करनी होगी। और मन चाहा व्यक्ति ना मिलने की वजह से मन में बेचैनी रहेगी, लेकिन लव लाइफ को सुधारने के लिए भी आप प्रयत्न जारी रखेंगे। लो बीपी से संबंधित समस्या उत्पन्न हो सकती है। मित्रों, आपके काम से जुड़ी परिस्थिति कठिन रहेगी, लेकिन आपको दिए गए जिम्मेदारी को आप निभाने के लिए सक्षम हैं। इसलिए परिस्थिति का विचार ना करते हुए अपने काम को ठीक से करने की कोशिश करनी होगी। और कोई महत्वपूर्ण व्यक्ति आपके ऊपर निर्भरता रख रहा है, इसलिए उनकी अपेक्षाओं की पूर्ति करने पर पूरा ध्यान देना होगा। और विदेश से संबंधित काम आपके बढ़ सकते हैं, लेकिन आपको अपनी क्षमता को भी बढ़ाने की कोशिश करनी होगी। और रिलेशनशिप में आ रहे उतार चढ़ाव आपको बेचैन करा सकते हैं। रिलेशनशिप संबंधित से हर एक बात के बारे में अधिक सोच विचार करके उसे जटिल ना बनाएं और पैर से संबंधित तकलीफें बढ़ सकती है। दिन की शुरुआत सकारात्मक तरीके से होगी, इसलिए दिन भर आपका उत्साह भी बना रहेगा। और अपने काम से छुटकारा पाकर आप कुछ समय एकांत में और मित्र परिवार के साथ बिताने की कोशिश करेंगे। पुराने किसी समस्या का हल आप प्राप्त होने वाला है, इसलिए भी आपके ऊपर का तनाव कम होगा और आपको दी गई जिम्मेदारी ठीक से निभाने के कारण वरिष्ठों की मर्जी आप पर बनी रहेगी। मित्रों, रिलेशनशिप से संबंधित निर्णय लेने से पहले पार्टनर को पूरी तरह से समझने की कोशिश करनी होगी। एसिडिटी से संबंधित समस्या दिन के अंत में हो सकती है खत्म। और मित्रों, आपकी अपनी इच्छा शक्ति बढ़ाने की आवश्यकता है, लेकिन इस इच्छा शक्ति को जिद में परिवर्तित ना होने दें। छोटी बातों का भी आपके ऊपर बड़ा असर दिख रहा है और जिसके कारण आपकी क्षमता कम हो रही है। आप खुद को कमजोर भी बना रहे हैं और विचारों में स्थिरता लाने के लिए कोशिश भी करनी होगी। और मित्रों, करियर से संबंधित लिए गए निर्णय के लिए फिलहाल आपको किसी का भी साथ प्राप्त नहीं होगा। जिस तरह से आप प्रगति की ओर बढ़ेंगे वैसे ही लोगों का साथ भी आपको मिलता जाएगा। और अपने रिलेशनशिप के बारे में परिवार के लोगों के साथ फिलहाल चर्चा ना करें। आपके ऊपर बढ़ते हुए तनाव को सुलझाने की कोशिश करनी होगी। फिलहाल बातों को आप अनदेखा कर रहे हैं, जिसकी वजह से कुछ समय के लिए आपको राहत प्राप्त होती है, लेकिन यही बड़ी बातें समस्याएं बनकर आपके सामने भी आ रही है। इसलिए मित्रों, कुछ ही बातों में आप सोच विचार करके उन्हें अंजाम तक पहुंचाने की कोशिश करें और करियर के प्रति जो बदलाव लाना चाहते हैं उसके लिए दिन अंदर नए स्किल्स को बढ़ाने की आवश्यकता है। अचानक से किसी व्यक्ति के प्रति आकर्षित महसूस करेंगे, लेकिन व्यक्ति के मन में आपके प्रति समान भावना उत्पन्न होने की आशंका कम है और शरीर में बढ़ती चर्बी के कारण आलस महसूस हो सकता है। किसी भी प्रकार की हड़बड़ी करके काम को पूरा करने की कोशिश ना करें। फिलहाल आपका नुकसान होने की आशंका बन रही है, इसलिए मित्रों हर एक निर्णय को दोबारा परख कर ही आगे बढ़ने की आवश्यकता होगी। आप अपने समय का इस्तेमाल भी ठीक से नहीं कर रहे हैं, जिसकी वजह से कुछ बातों में आपको पछतावा महसूस होता है, लेकिन इसके प्रति आप कृति बदल नहीं रहे हैं, इस बात पर ध्यान देना होगा। आपको दिए गए अवसर को ठीक से निभाने की कोशिश करें, वरना इसका असर भविष्य में मिलने वाले काम पर दिख सकता है। और प्रेम संबंधों में अधिक खोए रहने की वजह से आप खुद को और व्यक्तिगत जीवन दोनों को भी नज़रअंदाज कर सकते हैं। मित्रों, पैसों से संबंधित समस्या सुलझती हुई नजर आ रही है, लेकिन पैसा आपको अपने हाथ में प्राप्त ना होने की वजह से चिंता भी रहेगी। जब तक कुछ निर्णय आपके तय नहीं होते तब तक इन निर्णय के बारे में परिवार के लोगों के साथ चर्चा ना करें, क्योंकि उनके द्वारा जताई गई चिंता आपका आत्मविश्वास कम कर सकती है। और व्यापार से जुड़े लोगों को अपने काम के प्रति अधिक फोकस रहने की आवश्यकता होगी। क्लाइंट के साथ अधिक मित्रता भरा व्यवहार ना रखें और पार्टनर के साथ किसी बात की चर्चा करते समय उनको उनकी कमजोरी का एहसास फिलहाल ना दिलाएं। मित्रों, अधिक थकान रहने के कारण थोड़ा सा चिड़चिड़ापन महसूस हो सकता है। आप अपनी सोच और समझदारी से आने वाले संकट के लिए खुद को तैयार कर रहे हैं, लेकिन मन में संकट के बारे में डर अधिक रहने की वजह से आप खुद का विश्वास भी कम कर रहे हैं। कठिन परिस्थिति के लिए खुद को तैयार करना एक विशेष गुण है, लेकिन हर परिस्थिति से संबंधित कठिनाइयों और नकारात्मकता ही देखना आपको भी नकारात्मक बना रहा है। आपको मिल रही आर्थिक प्रगति के द्वारा आप किसी छोटे-मोटे व्यापार के बारे में भी सोच विचार कर सकते हैं और योग्य संधि आपको प्राप्त भी होगी, परंतु पार्टनर के साथ प्रेम भरा व्यवहार और संयम रखने की आवश्यकता होगी। मित्रों, आपको आपके मार्ग से जाने अनजाने में भटकाने की कोशिश किसी के द्वारा हो सकती है या किसी व्यक्ति के साथ जरूरत से अधिक बातचीत होने के कारण भी आप अपना मार्ग भूल सकते हैं। किसी भी व्यक्ति के बर्ताव का प्रभाव अपने ऊपर ना होने दें, ना ही उनके सकारात्मक और नकारात्मक बातों को अपने व्यक्तिगत हिस्सा बनाए। और मित्रों, काम से संबंधित बातें को गंभीरता से न लेने की वजह से क्लाइंट की आपके ऊपर नाराजगी बनी रह सकती है, जिसे दूर करने की कोशिश तुरंत करनी होगी। तो मित्रों, हमारी यह वीडियो यहीं पर समाप्त होती है। अगर आपको हमारी यह वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारी इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। साथ ही मित्रों, वीडियो को लाइक करने के बाद कमेंट बॉक्स में जय माता दी लिख दीजिएगा। माता जी आपकी हर मनोकामना पूर्ण करेगी। और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो वह जो स्क्रीन पर लाल बटन दिखाई दे रहा है उसे दबा दीजिएगा व पास में वह घंटी भी दबाकर हमसे अभी जुड़ जाइएगा।